दोस्तो जै माल लक्ष्मी दोस्तो यह तीन उपाय करिये और हो जाए माला माल जी हाँ दोस्तो आज के इस वीडियो में दीपावली के दिन जो की आज है आज की दिन यदि आप भी तीन उपाय करते हैं लक्ष्मी पूजा करते समय तो आप भी माला माल हो सकते हैं माल लक्ष् या तेन सबसे सरल और सबसे प्राजिन उपाय जो बता रहा हूँ यह उपायदी आप भी करते हैं तो कुवेर जी के साथ सत्मा लक्ष्मी जी आप पर हमेशा के लिए अपने कृप बनाएं रखने वाली है दोस्तो आज के दीपावली है दीपावली को जी आप लक्ष्मी पूजा करेंगी शाम के समय तो आपको तीन उपाय करना है पहला उपाय क्या है दोस्तो ध्यान रखे दीपावली के दिन विशेश करके लक्ष्मी पूजा के दिन आपको शाम के समय हल्दी जो होती है न हल्दी हल्दी होती है स्वाभग का प्रतीक तो आपको हल्दी से अपने में डोर में याने के मुख्य दरवाजी में जाना है और दरवाजी के इस साइड चौखट के उपर में हल्दी का स्वास्तिक बनाना है क्या बनाना है? हल्दी का स्वास्तिक दरवाजे के इस साइड भी और दरवाजे के उस साइड भी में डोर के उपर में आगे से और पीछे से याने के आमने से और सामने से आपको हल्दी का स्वास्तिक बनाना है स्वास्तिक क्या है स्वास्तिक है लक्षमे जी का प्रतिक और हल्दी भी मा लक्षमे का प्रतिक है हल्दी का स्वास्तिक दिया बनाते है तो मा लक्षमे जी खीची खीची आपके दरवाजे में आती है आपके घर के अंदर आती है दुसरे उपाय क्या करना है दुसरे उपाय यह करना है कि हनुमान देखिए क्या होता है लक्षी पूजा में हम लक्षमी जी की पूजा करते हैं गणपत्य की पूजा करते हैं सरस्वती जी की पूजा करते हैं लेकिन लक्षमी पूजा के जिन हनुमान जी की पूजा करना बसरी है बहुत जरूरी है क्या करना है आपको दोस्तों आपको beef ठीड कर दिए उसमें एक लॉंग डाल करिकेард को हनुमान जी की मंद्र में चोड़के आना है बहुत जल्डी माल स्ल्वावलें दिद्नेड करने से जहां पैसे करते हो जूब्य पगल्ला है जहां भी पैसे रखते हुं वहां पर इस दिन आज की दिन आप प्लीस कौड़ी जिस्थापना कर देजे कौड़ी क्या है कोड़ी माल लक्षमी का रूप होती है यह अपने गल्ले में तीजोरी में जहां पैसे की स्थान में यह तीन कौड़िया या पांच कोडिय या फिर साथ कोडिय के स्थापना कर देते हैं माललक्ष्मी का आशिरवाद चमत्कारिक आशिरवाद आपको दिखने को मिल जाएगा और आप माला माल हो सकते हैं कमेंड बॉक्स में जैमाललक्ष्मी लिखना ना भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब करना दी